किया आप भी दही एक्तम से परफेक्ट जमाना चाहते हैं जैसे कि आईस क्रीम हो बहुत ही अच्छा दही और आपका दही अच्छा नहीं जम रहा है या फिर लिसलिसा हो जा रहा है या फिर जमने के लिए रखा तो जमा ही नहीं है या फिर जमा तो लेकिन एक्तम करके तयार होगा आप वीडियो को पूरा जरूर देखें तो आपको मैं सारी चीजे बताऊंगे एक एक करके कि आप किस तरीके से दही जम है और आपका भी दही एक्तम परफेक्ट जम है हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैजिक किचन विद फैमली में आपका बहुत- हुआ है यह दूद यह टोन में लखे यह आदा लीटर दूद है और इसको हम करेंगे गरम यह फ्रीज का रखा हुआ दूद है तो हम इसको गरम करेंगे मैं गैस पर रखा हुआ है दूद और इसको मैं गरम करूंगी और यदि आपको मेरे वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक सिर और सस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और कमेंट्स में आगे जरूर बताएं आगे कौन सी रेस भी आप लोग को चाहिए है तो मैं दूद को चेक करते हूँ आप देख सकते हैं दूद हमारा अभी अच्छा नहीं था मैं दूबारा फिर से चेक करते हूँ अब आप देख सकते हैं दूद इतना फरफेक्ट जिससी कि हमारी फिंगर सेह सकते हैं जितना टमप्रेचर उतना है और मैंने गैस से दूद को उतार लिया है मैंने लिया है एक सेरमिक का बाउल अब हम इसमें डालेंगे दूद आप जितना चाहें उतना दही जमा सकते हैं एक लीटर दो लीटर मैं इस ताइम आदा लीटर दूद ले रही हूँ और मैंने इसको पूरा भर दिया है दूद से इसका टमप्रेचर एकदम परफेक्ट जितना की मेरी फिंगर से सकती है उतना ही टमप्रेचर आप रखें एकदम अच्छा दही जम करके तयार होगा मैंने लिया हुआ है आदा चमच दही पुराना दही जिसको हम जामन भी बोलते हैं अदके जमआए उरा कज़ी चमच कनद आप वरकें इस सब्त Corps बहुत सब्केशना धम जमेगी के डाऊं को इसके मिक्स करके अदूद सब्क्राना उर्स देखा कहा है और आपको इकम पानी भी तार्य चिपनेगाना 2 लावच्छ जो जाली होती हैं उससे ढखक करके दही को जमाएंगे इससे कोई पानी नहीं होगा और जो इसकी गर्मीयर होगी वो सारी निकलती रहेगी और दही अमारे एकडम से perfect जम करके तयार होगा अब हम आपको मिलती है next day मॉर्निंग में मैं आपको दिखा रही हूँ मैंने दही जमा लिया और दही हमारे एक तम perfect जम चुका है मैंने इसको freeze में नहीं रखा हुआ है बस जैसे ही जमा मैं जष्ट आपको वैसे ही दिखा रहे है आप देख सकते हैं इसमें कोई पानी नहीं चूटा रिदम आईस्क्रीम के तरह जम करके तैयार हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, मैं इसके पीस कट कर रहे हूँ, आप देख सकते हैं एक दम लग रहा है जैसे कि ये आईस्क्रीम हो बहुत ही अच्छा दही परफेक्ट जम करके तैयार हुआ आप देख सकते हैं कितने अच्छे पीसिस निकल रहे हैं, कोई भी पानी नहीं, बहुत ही अच्छे पीसिस निकल के तैयार हुए हैं, आप लोग भी इसको ट्राइ करिएगा, आपका अभी देख दम परफेक्ट जम करके तैयार होगा, मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद, थैंक यू दोस्तों